दोस्तों, अगर आपके भी यहाँ पर जो है upi pin में यहाँ पर कुछ इस तरीके से लिख रहा है phonepe में unable to set upi pin, there seems to be an issue, please check if your card details as per as bank records और you can try after some time. अगर ये आपका प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों तो इसे हम किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं वो चीज़ अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो आने वाली है, ठीक है। सो दोस्तों, अगर आपका ये भी प्रॉब्लम आ रहा है आपके phonepe में अकाउंट में, तो आपको किस तरीके से सॉल्व करना है वो चीज़ अभी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर आपका ये प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको क्या-क्या स्टेप्स करने हैं वो सारी चीज़ें अभी मैं आपको बतलाऊंगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अभी हम बढ़ते हैं दोस्तों अपने वीडियो की तरफ, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर अगर आपका unable to set upi pin का इस तरीके का कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको करना क्या है वो चीज़ सबसे पहले मैं आपको बतला देता हूँ, ठीक है। सो सबसे पहले दोस्तों यहाँ से आप कैंसिल कर देना। उसके बाद जो है दोस्तों आपको क्या करना है वो चीज़ मैं बतलाता हूँ, ठीक है। सो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो मैं पीछे आ जाता हूँ। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों आपको चले जाना है सेटिंग में, ठीक है। सेटिंग में आप चले जाना। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर ऐप्स का, ठीक है। तो ऐप्स के ऑप्शन पर आप चले जाना। देन दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन फिर से मिलेगा मैनेज ऐप्स का, ठीक है। हो सकता है अलग-अलग फोन्स में अलग-अलग जगह पर थोड़ा थोड़ा सा हो, लेकिन लगभग सेम होगा, ठीक है। अब आपको दोस्तों मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है। देन दोस्तों यहाँ पर जो है आपके सामने सारे आपके मोबाइल्स के ऐप आ जाएंगे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको phonepe अपना ढूंढ लेना है कि आपका phonepe कहाँ पर है। तो यहाँ से मैं अपना phonepe ढूंढ लेता हूँ कि हमारा phonepe जो है वो कहाँ पर है। तो यहाँ पर देख सकते हो हमारा phonepe, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर अगर आपका कोई परमिशन यहाँ पे बाकी है तो आपको ना सारे परमिशंस दे देना है, ठीक है। अगर यहाँ पर देख सकते हो परमिशंस, ऑल परमिशंस मैं कर देता हूँ। और यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों अलाउ किए हुए हैं मैंने सारे परमिशंस। तो ये सारे परमिशन आपको अलाउ कर देना है, ठीक है। किस तरीके से अलाउ करना है, माइक्रोफोन का देना है तो आस्क एवरी टाइम ये कर देना है और यहाँ से आप जो है अलाउ कर दोगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों एसएमएस का है, यहाँ से मैं डोंट अलाउ सबसे पहले करता हूँ। देन दोस्तों यहाँ से मैं अलाउ कर देता हूँ इसे। कुछ इस तरीके से दोस्तों आपको जो है सारे यहाँ पर जो परमिशंस है वो अलाउ कर देना है, ठीक है। अब दोस्तों फिर भी अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आना है दोस्तों स्टोरेज में, ठीक है। स्टोरेज में देख सकते हो दोस्तों 120 एमबी कैच है, यानी कि दोस्तों अनवांटेड थिंग्स जो होते हैं, यानी कि एक तरीके से आप वायरस बोल सकते हो, वो 120 एमबी है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, क्लियर कैच कर देना है, ठीक है। आपको क्लियर डेटा पर क्लिक करना है, क्लियर कैच का ऑप्शन आएगा, क्लियर कैच कर देना। देन दोस्तों आपको जो है यहाँ पर ये अब आपका हो गया, फिर भी आपका अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है। अब यहाँ पर दोस्तों अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो अब आपको क्या करना है, सबसे पहले तो दोस्तों अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, अब आपको जाना है प्ले स्टोर पर, ठीक है। यहाँ से मैंने प्ले स्टोर खोल लिया। अब आपको दोस्तों सर्च करना है यहाँ पे phonepe. यहाँ से मैंने phonepe सर्च कर लिया। अब दोस्तों देख सकते हो अपडेट आया हुआ है, ठीक है। तो आपको अपडेट कर देना है phonepe को, क्योंकि बहुत सारे अपडेट्स के कारण जो भी है ये प्रॉब्लम आते रहता है। और अगर दोस्तों अब आपके कार्ड्स डिटेल में कोई प्रॉब्लम है तो वो एक बार आप ध्यान से चेक कर लेना। अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा तो आपको क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो है आपको इसे कैंसिल करना है। एंड दोस्तों फिर से जहाँ पर आपको कार्ड डिटेल्स मांगेगा वहां पे आ जाना है, ठीक है। अब देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर हमें बोला गया है कि सबसे पहले हमारा जो है कार्ड डिटेल्स फिल करने के लिए लास्ट के अकाउंट नंबर एंड हमारा यहाँ पर जो है वैलिड डेट वो डालना है, ठीक है। तो हमने डाल दिया दोस्तों। उसके बाद कुछ इस तरीके का आपको ऑप्शन आएगा, छह डिजिट का दोस्तों आपके फोन में जो है यहाँ पर आएगा एक ओटीपी, जो भी आपका फोन नंबर रजिस्टर होगा आपके बैंक अकाउंट के साथ उस पर आएगा। अब दोस्तों इसे आपको डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपको आगे बढ़ना है। उसके बाद फिर से वही ओटीपी आपको डालना है एंड दोस्तों फोर डिजिट एटीएम पिन आपको डालना है, ठीक है। तो एटीएम पिन आप डाल देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सिक्स डिजिट upi pin यानी कि upi pin जो आप फोन पे यूज करोगे उसका पिन आपको डालना है, ठीक है। अब दोस्तों वो डालने के बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा, तो आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है अपने डिटेल्स भर के। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर फिर से अगर आपका unable to set UPI pin का ऑप्शन आ रहा है और ये प्रॉब्लम नहीं जा रहा है तो आपको यहाँ पर फिर आपको क्या करना है दोस्तों, ट्राई अगेन पर क्लिक करना है, ठीक है। ट्राई अगेन पर आप जैसे क्लिक करोगे आपको ऑप्शन मिलेगा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो Aadhaar number linked with bank और डेबिट कार्ड एटीएम कार्ड, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अगर आपका आधार नंबर लिंक्ड है तो आपको क्या करना है दोस्तों, आधार नंबर लिंक पर क्लिक करना है एंड आधार नंबर से आपको जो है यहाँ पर अपने डिजिट्स डालने हैं। आपका आधार नंबर से भी ये upi pin सेट हो जाएगा। अगर नहीं हो रहा है दोस्तों तो आपको क्या करना है, उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा क्योंकि वो वीडियो भी काफी ज्यादा लंबी बनेगी। सो होप दोस्तों आपका ये जो प्रॉब्लम है इस वीडियो से सॉल्व हो गया होगा। अगर नहीं हुआ तो आप नीचे मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं फिर से इस पर कोई वीडियो बना दूंगा। एंड होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और मिलता हूं दोस्तों ऐसे कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। अगर दोस्तों आपका कोई क्वेश्चन भी है तो आप मुझे नीचे कमेंट में पूछ सकते हो।